कि चलिए तो अब हम लग करते हैं एक चोटा सा टॉपिक पढ़ लेते हैं हॉर्मोनल रेगुलेसंस इन मेल रिप्रोड़क्टिव सिस्टम क्यों क्यों कि मैंने आपको एंडोक्राइन में यह सारी बातें बता दिए बस यहां पर जस्ट एक फॉर्मेलिटी तो पूरी तरीके स्टेजज में आता है अडल्ट सेज में आगे में तो हमने हिए करने होर्मोन और और रहा इंटीरटी के तब और गरें त्रोफीन दो परकार का होता है मैंने बता है एक हूता है एलह यह ऩो अफ तो बताया ने बताया लच और एक पर आप यह दोनों नाम प्रोट्रेक्टिव शिस्टम का एक पर आप आप अब समझे में भी आर्मोन आता है लिग में क्या करता है है यह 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 जाएगा कहां पता है याद करो सेमीडी फरेस्टी बताते ऐसे करके यादा रहे जिसका नाम था लैडिंग सेल कुछ यह इन्टर्स्टी करता है और लैडिंग सेल को बोलता आठी तुम ने टेस्टोस्टेस्टरोन बनाओ क्या बनाव तुम टेस्टोस्टेरon बना वो लए ठीक है टेस्टेस्टेरon बनाकर किया होगा मैं बना देता हूँ तो यह टेस्टेस्टेरon एस्परर्मेटोगेनेशिस के प्रोसेस को कंटीनू करेगा. स्टार्ट करेगा दूसरा मेल में सकेंडरी सेक्सवल करेक्टर बनवाने के लिए जिम्यवार होगा मेल में सकेंडरी सेक्सवल करेक्टर क्या दाड़ी मूच अब आज बॉल्ड हो जाना मान स्पेसियां मजबूत हो जाना मसल्स वगर स्टॉंग हो जाना यह सब करेक्टर किस अगर पढ़ना है तो मैं आपको दो टाइप के सेल बताता था याद है एक तो जर्मिनल को बड़ेल एक बोलता था मैं आपको प्राइमोडियल एक बलता था मैं सर्टूली सेल याद आया एक ट्रांसबर सक्षन में भी पढ़ाया था सर्टूली सेल तो यह एक प्रकल का प्रोटीन है और एक रिली रिली होता है इन ही बीन क्या रिलीज होता है नहीं करें यह दो जो लैडिंग सेहल है यह तो ट्स्टेस्ट्रॉन बनाके कहां रिलीज कर रहा है इंटरस्टिशल फ्लूड में लेकिन प्रमेटो जैनेसिस तो कहां चलता है सम्झली फ्लेस्टिविल के अंदर तो अनदर में सर्टूली सेल एक प्रोटीन मनाके और यहां पर यह एंट्रोजन को करती है और फिर अंदर चली जाती है यानि कि एंट्रेस्टीशल फ्लूड में जो भी एंट्रोजन बिख़ा पड़ा है उसको एक जगह कंजंट्रेट कर देना है कहां किसका है और यह क्यों क्या क्या चलना कहा है और अब आते हैं इनवीन क्या करता है अगर अक्सेस होने लगेगा तो डेवलेपिंग अस्परमेटर जुआ को न्यूट्रेंट देने का काम किसका है तो सबज में आ जाएगा कि बाई इतने जारे इस परमेटर जुआ को हम रिवलेटर नहीं पाएंगे तो वह रिलीज करने लेगा इनहीं और इनहीं जाके निगेटीव फिडवेक दे रेगा है पो धलेम और वो लेगा ओ जी एनरे से रोको लुगेगा तो यह काम है इनहीं क्या करता है यह अपने एक्स यह यह प्रोड़क्शन को रोकता है क्योंकि अपने आएगा तो फिर निगा का करता है यह काम है और आप बस यह समझो कि एक्सेस एक्सेस को अगर मालुक की सब कुछ एक्सेस में आ रहा हो और टेस्टेस्टेस्टरोन का एक्सेस बढ़ना वह खुद अपने आपको निगेटिव इफच्ट दे दे रहता है दो बस रुख जा अब लेज नहीं होगा और यह नहीं होगा तो फुद भ हालाकि निगेटिव और पॉजिटिव हम आगे आपको और सब्सक्राइब करके बताएंगे तो यह है मेल में रिप्रोड़क्टिव सिस्टम में हॉर्मोस का रेगुलेशन बड़ा सिंपल है को जारा काम नहीं है चुकि आप पहले एंडोक्राइन सिस्टम पर चुको इसलि अब देखो एंसियाटी का हुवर की नेस्ट प्लासम में स्टार्ट करेंगे उजनेसिस इस पर मेटोजनेसिस कम्प्लीटली एंड हुआ एंसियाटी पेज नंबर 47 यहां से पढ़ना स्टार्ट करना से पेज नंबर 48 यहां पर अगेन आज से एंडिंग 3.3 स्टार्टिंग से यहां पर कहां तक पढ़ लेना बता रहें लाइनिंग में लिखा होगा लाइनिंग में लाइन के उपर तक पर तक लेना ध्यान से ठीक है चलिए मिलते हैं नेस्ट क्लास में बाई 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 एक क्या